Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys, आज हम डिस्कस करेंगे घटना चक्र सीरीज में GEOGRAPHY से रिलेटेड क्वेश्चंस। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है the approximate age of the Aravalli range. एक बार हम ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन ए है 370 मिलियन ईयर्स, ऑप्शन बी है 470 मिलियन ईयर्स, ऑप्शन सी है 570 मिलियन ईयर्स एंड ऑप्शन डी है 670 मिलियन ईयर्स। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। होपफुली अभी तक आपने इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कर लिया होगा। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। देखिए Aravalli range India even world के पॉइंट ऑफ व्यू से ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज में से एक है और ये आपको हरियाणा से गुजरात तक रेंज देखने को मिलेगी। इसकी हाईएस्ट पीक को हम गुरु शिखर के नाम से जानते हैं एंड ये आपको देखने को मिलेगी माउंट आबू में। अच्छा, गुरु शिखर की हाइट क्या है मुझे आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which one of the following river originates in Amarkantak? तो अमरकंटक से कौन सी रिवर निकलती है, एक बार हम ऑप्शन देखते हैं। दामोदर, महानदी रिवर, नर्मदा रिवर या फिर ताप्ती रिवर। बहुत इजी क्वेश्चन है। अच्छा, आज हम स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस कवर करेंगे और इसीलिए हम फाइव की जगह टेन क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अमरकंटक से कौन सी रिवर निकलती है? नर्मदा रिवर। एक बार हम यहाँ पर फ्लो चार्ट की फॉर्म में समझ लेते हैं। नर्मदा का ओरिजिन होता है Amarkantak hill near about Maikal range, enter करती है विंध्या रेंज नॉर्थ साइड से and Satpura range south side से। तीन स्टेट्स में मेनली इसका फ्लो हमें देखने को मिलता है, Madhya Pradesh, Maharashtra and Gujarat. Gulf of Khambhat के थ्रू अरेबियन सी में गिर जाती है। मतलब डेस्टिनेशन पॉइंट क्या है? अरेबियन सी। अच्छा, नर्मदा एंड ताप्ती ये दोनों रिवर एस्ट्री बनाती हैं और ताप्ती को नर्मदा की ट्विन सिस्टर भी कहा जाता है। वैसे हमने काफी डिटेल में कवर किया था peninsular river and Himalayan river. तो पेनिनसुलर रिवर्स में आप देख सकते हैं नर्मदा एंड ताप्ती, काफी डिटेल में हमने इसको डिस्कस किया था। लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज कौन सी इंपॉर्टेंट है, राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज कौन से इंपॉर्टेंट है, तो वो सेशन आप देखेंगे तो डेफिनेटली आपके सभी के सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। अभी के लिए यहाँ पर थर्ड क्वेश्चन पर चलते हैं। The nuclear fuel in the sun is helium, hydrogen, oxygen and uranium. देखिए ये हमने डिस्कस किया था GEOGRAPHY फॉर ऑल में थर्ड सेशन में, सन काफी डिटेल में हमने डिस्कस किया था। अगर वो सेशन आपने देखा है तो ये क्वेश्चन आपके लिए इजी है, वैसे भी ये क्वेश्चन इजी है। तो देखिए यहाँ पर आपका ऑप्शन बी बिल्कुल सही हो जाएगा। चार हाइड्रोजन एक हीलियम में कन्वर्ट होते हैं और सन में हमें न्यूक्लियर फ्यूजन देखने को मिलता है। और न्यूक्लियर फ्यूजन को ही बेसिकली हम क्या कहते हैं, हाइड्रोजन जब कन्वर्ट होते हैं हीलियम में। यहाँ पर हाइड्रोजन एच और हीलियम को एच ही हम लिखते हैं। तो यहाँ पर चार हाइड्रोजन जब एक हीलियम में कन्वर्ट होते हैं तो हम एक तरह से क्या कंसिडर करते हैं, nuclear fuel in the sun, या फिर आप इसको न्यूक्लियर फ्यूजन भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर यही एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन में आपको देखने को मिलेगा। जैसे ही पीडीएफ आपको मिल जाएगी वैसे ही आप यहाँ पर जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है उसको देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Time taken by moon's light to reach earth is. बहुत ही इजी क्वेश्चन है। 58 second, 1.34 second, 1.58 second and 2.32 second. अब आप इस क्वेश्चन का सही आंसर मार्क कीजिए। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, 1.34 सेकेंड। देखिए मान लीजिए ये है सन, और ये है अर्थ और ये है मून। अब यहाँ पर ना तो अर्थ के पास अपनी लाइट होती है, ना ही मून के पास। अब सन की लाइट जो मून पर पड़ती है वो मून से रिफ्लेक्ट होने के बाद अर्थ पर पड़ती हैं। जो ये रिफ्लेक्ट लाइट्स हैं, मतलब जो रिफ्लेक्ट रेज हैं जो अर्थ पर पड़ती हैं, वो अर्थ पर कब तक पहुँचती हैं? 1.34 सेकेंड्स में। बस इतना आपने यहाँ पर ध्यान रखना है। अच्छा, सन से अर्थ तक जो सनलाइट्स हैं वो कब तक पहुँचती हैं, मतलब क्या टाइम टेकन है उनका, तो ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अभी तक के हमारे दो क्वेश्चन हैं जो आपने कमेंट सेक्शन में जिनका आंसर देना है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is are correct. तो देखिए यहाँ पर चार स्टेटमेंट हमारे पास गिवन है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या कहती है, lunar eclipse take place when the earth comes directly between the sun and the moon. And solar eclipse जब moons come directly between the sun and earth. And lunar eclipse take place when the sun comes directly between the earth and the moon. And solar eclipse happens when the earth comes directly between the sun and moon. बहुत ही इजी क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पर आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, और ये आपका ऑप्शन यहाँ पर फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट चाहिए तो ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। देखिए लूनर एक्लिप्स क्या होता है, जब हमारी अर्थ सन और मून के बीच में आ जाती है। सोलर एक्लिप्स क्या होता है, जब मून सन और अर्थ के बीच में आता है। तो बहुत ही ईजी है। तो देखिए यहाँ पर आपका ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The Coriolis, Coriolis effect is produced by. अब कोरियोलिस जो फोर्सेज होती हैं इसके बारे में मैंने आपको बताया था, जैसे प्रेशर ग्रेडियंट है, कोरियोलिस फोर्स है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, सेंट्रीपिटल फोर्स है। ये कुछ फोर्सेज हैं जिनको हमें यहाँ पर समझना होता है, तभी हमें GEOGRAPHY में कंसेप्ट क्लियर होते हैं। बट चलिए अभी के लिए हम क्वेश्चन पर आते हैं। कोरियोलिस इफेक्ट, एक बार हम ऑप्शन देख लें। प्रेशर ग्रेडियंट, ऑप्शन बी है अर्थ रेवोल्यूशन, ऑप्शन सी है अर्थ रोटेशन, ऑप्शन डी है अर्थ रोटेशन एंड रेवोल्यूशन। तो देखो जब अर्थ रोटेट करती है तो उस वजह से विंड की जो डायरेक्शन है वो चेंज हो जाती है, और इसी को बेसिकली हम क्या कहते हैं, कोरियोलिस इफेक्ट। अब यहाँ पर इसको इजी वे में आप ऐसे समझो कि इक्वेटर में टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, प्रेशर बहुत कम होता है, और इसी वजह से जो विंड्स है, मतलब जो एयर है वो सिंक करना स्टार्ट कर जाती है। और 30 डिग्री नॉर्थ पर जहाँ पर प्रेशर ज़्यादा हो जाता है और टेम्परेचर कम हो जाता है, यहाँ से ये वापस आनी शुरू हो जाती है और अर्थ की रोटे-, रोटेशन की वजह से यहाँ पर कोरियोलिस फोर्स लगता है, इसीलिए विंड अपना डायरेक्शन चेंज कर लेती है। और ये भी हमने GEOGRAPHY फॉर ऑल में काफ़ी डिटेल में समझा था और इसको हम नेक्स्ट सेशन में काफ़ी डिटेल में समझ लेंगे। घटना चक्र में ही हम एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जहाँ पर मैं आपको बताऊँगा कि एग्जैक्टली जो विंड की डायरेक्शंस होती हैं वो किस तरह से हमें देखने को मिलती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which of the following correct, uh, correctly explain Kepler's first law of planetary motion? तो एक बार हम ऑप्शंस देख लेते हैं। ऑप्शन ए है all the planets move in elliptical orbit with the sun at a focus. Option B है the radius vector from the sun to the planet sweeps equal area in equal time. Option C है the square of the time period of a planet is proportional to cube of the semi major axis of the ellipse and option D है नन ऑफ द अबव। तो देखिए यहाँ पर आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। Kepler's first law of planetary motion states that all the planets move in elliptical orbit with the sun at a focus. ये तो बहुत इजी था, तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपका सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। मैच द फॉलोइंग। तो यहाँ पर माउंटेन टाइप्स हैं, तो हमें यहाँ पर बताना है कि आ, ये कौन से माउंटेन्स हैं। तो ब्लॉक माउंटेन और यहाँ पर है old fold mountain, young fold mountain, volcanic mountain and relict mountain. और यहाँ पर माउंटेन्स कौन से हैं? Appalachians, Rocky, Black Forest, Scottish Highland and Vesuvius. तो यहाँ पर आपका आ, एक बार हम मैच करते हैं तो ब्लैक माउंटेन, जो ब्लॉक माउंटेन जो है वो है ब्लैक फॉरेस्ट, जो यहाँ पर हम ए लिख देते हैं। ओल्ड फोल्ड माउंटेन है एपेल्चियंस, तो यहाँ पर हम बी लिख देते हैं। उसके बाद यंग फोल्ड माउंटेन है रोकी, तो यहाँ पर हम सी लिख देते हैं। वोल्केनिक माउंटेन है वेसुवाइस, और यहाँ पर हम डी लिख देते हैं। रेलिक माउंटेन है स्कॉटिश हाईलैंड, तो यहाँ पर हम ई लिख देते हैं। तो ऑप्शन आपका सी बिल्कुल सही हो जाएगा, तो यहाँ पर ऑप्शन सी के साथ आप जा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which one of the following sea is the largest in area. तो कौन सा सी सबसे लार्जेस्ट एरिया ऑक्यूपाई करता है इन ऑप्शंस में से? Sea of Okhotsk, Sea of Japan, Sea of China and Bering Sea. तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, बेरिंग सी। ये आपको यहाँ पर मैप में देखने को मिलेगा बेरिंग सी, ये पैसिफिक ओशियन का ही पार्ट है, तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका बिल्कुल सही है। आज का जो हमारा लास्ट क्वेश्चन है, match list one and list second and select the correct answer using the code given below. तो देखिए लिस्ट वन में वाटर बॉडीज हैं और लिस्ट सेकंड में distribution of water in percentage, और ये BPSC में क्वेश्चन आया हुआ है, हरियाणा में क्वेश्चन आया हुआ है, पंजाब में क्वेश्चन आया हुआ है, आई थिंक हिमाचल या पंजाब इन दोनों में से क्वेश्चन आया हुआ है। तो काफ़ी जगह और काफ़ी एग्जाम में ये क्वेश्चन हमें देखने को मिले और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है। अगर आपको यहाँ पर परसेंटेज पता है तो आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लेंगे। तो देखिए ओशियन का परसेंटेज कितना होता है, मतलब डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर अगर हम अर्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से समझे तो सबसे ज़्यादा होता है 97.3%। अब ये तो खैर हम सबको पता है ओशियन सबसे ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वाटर में, मतलब ओशियन यहाँ पर हमें यहाँ पर देखने को मिलेंगे, तो यहाँ आप ए लगा सकते हैं। उसके बाद देखिए आइस कैप्स, आइस कैप्स में अगर हम देखें तो यहाँ 2.0 या फिर 2%, और यहाँ पर आप बी लगा सकते हैं। एटमोसफेयर, एटमोसफेयर में आपको देखने को मिलेगा 0.0019%, तो एटमोसफेयर, और देन रिवर ऑक्यूपाई करता है 0.001%, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा।
एक बार हम इसको देख लेते हैं। हाँ, ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, तो आपके आज हमने टेन क्वेश्चन डिस्कस करे हैं। होपफुली आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट नहीं होगा। बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन थे, ऐसे क्वेश्चंस भी हम लोगों को थोड़ा सा कंफ्यूज कर जाते हैं और इसलिए मैंने काफ़ी इजी क्वेश्चन आज के सेशन में लिए हैं और इन क्वेश्चंस को अच्छे से समझिएगा और ऐसे क्वेश्चंस भी हमारे एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो नेक्स्ट सेशन में बहुत जल्द मिलेंगे। नेक्स्ट सेशन में हम डिस्कस करेंगे कोरियोलिस फोर्स के बारे में, मतलब उससे रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो चलिए नेक्स्ट सेशन में मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.